तो स्मार्ट बैंड प्रो के बाद अब रेड्मी ने लाँच करी है रेड्मी वाच्टू लाइट जिसमें आपको सौसे जादा फिटनेस मोड्स, जीपिएस, फाइटीम वाटर रेजिस्टेंस और काफी सारी चीजें मिल जाती हैं सबसे पहले अगर बात करें डिजाइन के बारे में बिल्ट क्वालिटी वाइज, फिटन फिनिश वाइज, रेड्मी वाच्टू लाइट काफी अच्छी है यहाँ पर जो प्लास्टिक की क्वालिटी है वो काफी बढ़िया है, आपको एक प्रीमियम फील यहाँ पर मिलेगी लेकिन इसके अवलाबा जो डिस्प्ले है वो वैसी है जैसी रेड्मी वाच में मौझूद थी इट इस अ ब्राइट अन पंची LCD डिस्प्ले और साइज है 1.55 इंचेस, थोड़ा सा यहाँ पर साइज को बढ़ा दिया गया है बट यहाँ पर आपको always on display का support नहीं मिलेगा यहाँ पर आपको double tap करना होगा screen पर in order to wake it up और यहाँ पर आपको कुछ watch faces भी मिल जाते हैं जिनको access करने के लिए आप Xiaomi Wear app को install कर सकते हैं Speaking of the Xiaomi Wear app यहाँ पर आपको काफी अच्छी तरीके से जितने भी health और fitness stats हैं वो सब मिल जाएंगे इस application के through और यहाँ पर इस app की मदद से आप अपने notifications को भी tweak कर सकते हैं कौन से notifications आप receive करना चाहते हैं कौन से disable करना चाहते हैं calls enable अगर आपको करनी है तो वो भी option आपको यहाँ पर मिल जाएगा लेकिन एक बात जरूर ध्यान रखिए कि notifications के साथ आप interact नहीं कर पाएंगे और यहाँ पर आपको calling की functionality नहीं मिलेगी on this watch यहाँ पर आपको जो side में button मिलता है उसकी मदद से आप menu को access कर सकते हैं इसके अलावा अगर आप home page से right या left जाएंगे तो आपको quick widgets देखने को मिलेंगी इसके अलावा नीचे की तरफ swipe करने के बाद आपको मिलेगा notification center और उपर की तरफ swipe करने के बाद आपको मिलेंगे quick toggles यहाँ पर health और fitness tracking के लिए Redmi watch to light में 100 workout modes का support है और इस बार आपको 5 ATM water resistance का भी support मिल जाता है यानि कि फिर आप swimming करने जा रहे हों या फिर नहाने जा रहे हों आपको कोई भी problem यहाँ नहीं आएगी Redmi watch to light में आपको GPS का support मिल जाता है जिससे आप अपने steps को काफी accurately track कर सकते हैं हमारी testing के दौरान जो step tracking है वो काफी अच्छे से काम करी और इसके अलावा यहाँ पर आपको कुछ features जैसे की heart rate monitoring, SP auto monitoring while sleeping, stress tracking और sleep tracking along with monitoring heart rate and REM जैसे support मिल जाएंगे यह है quick demo जहाँ पर हम Redmi watch to light को compare कर रहे हैं एक pulse oximeter के साथ और आप देख रहे हैं कि काफी अच्छी accuracy यहाँ हमें मिल जाती है on the Redmi watch to light इसके अलावा यहाँ पर sleep tracking भी काफी accurate है आप Xiaomi Wear app में जाकर अपने जितने भी sleep insights हैं उन्हें काफी अच्छे से check कर पाएंगे battery life की बात करें दिन यहाँ Redmi promise करती है 10 दिन का backup अगर आप typical use करेंगे और 5 days का backup अगर आप इसे एकदम full on beast mode याने की सारे features को turn on करने के बाद use करेंगे हमारे experience में with heavy usage and with all the health monitoring features turned on medium brightness पर हमने यहाँ पर इस watch को use किया और हमें 6 दिन का backup मिला on heavy usage which is pretty good और charging time यहाँ पर watch का है 90 minutes तो आप इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा overall यहाँ पर हम यह कहना चाहेंगे कि अगर आपका budget है 5000 रुपया आपको अगर एक budget smart watch चाहिए जिसमें आपको reliable health and fitness tracking features मिल जाएं अच्छी battery life मिल जाए and of course it is not very hard on your pocket then आप definitely यहाँ पर redmi watch to light के साथ जा सकते हैं यह एक solid purchase है उनके लिए जिने एक decent entry level smart watch चाहिए तो कैसा लगा आपको यह review लेटस नोड़ा आतने in the comments और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो प्लीज से like और share ज़रूर करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें बेल आइकन पर टैप कर दें और हम आप से मिलेंगे जल देख नए वीडियो के साथ दन्यवाद, take care of yourself, goodbye and stay safe